बीजेपी के वरिष्ठ नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री Ravi Shankar Prasad हमारे साथ हैं। सर, पटना में आगजनी हो रही है, गोलीबारी हो रही है, आप वहां से सांसद हैं, क्या हो रहा है ये?
ये मेरे क्षेत्र में हो रहा है। मैं कल शाम में ही आया, उसी से कुछ दूर मैं गया था काला दियारा रूपस महाजी के गांव में बड़ा कार्यक्रम था, हजारों लोग आए थे। रात में पहुंचा, मालूम हुआ घटना हो गई। और कहां हुई है? नीतीश बाबू के निवास स्थान से 35 किलोमीटर दूर jethuli गांव। वो एक प्रकार से पटना शहर का पार्टी है, ना है तो फतुहा में बंगा घाट के पास है। लेकिन सुना कि पुलिस के सामने गोली चली। क्यों नहीं पुलिस रोक पाती है? कैसे दो लोग मारे गए? कैसे आगजनी कल हुई सुबह में हो रही है? मोटी बात यह है कि Nitish Kumar का की पकड़ प्रशासन पे कमजोर हो रही है और जो ये अपराधी खुराफात कर रहे हैं, जो भी हैं, उनको लगता है कि हमारे ऊपर किसी की छाया है, किसी का साया है, किसी की मजबूती है, तो बस वो बेधड़ बेखौफ काम करते हैं। ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। मैं बहुत दुखित हुआ हूं। मैं आपके माध्यम से jethuli गांव के सभी लोगों से मैं अपील करूंगा, शांति बनाए रखें और सरकार से कहूंगा जल्दी इसको सामान्य करें। कितना कर पाएंगे मुझे उम्मीद नहीं है। कि नीतीश बाबू प्रधानमंत्री बनने की ऐसी चाहत पाए निकले हुए हैं कि बिहार भले कहीं और जाए, इसकी चिंता उनको नहीं है।
Sir, TV nine, TV nine Bharatvarsh के जब पत्रकार कवर करने गए तो पुलिस की मौजूदगी में उनको मारा गया, पीटा, कैमरा तक तोड़ दिया गया।
हाँ, मैंने सुना है, मैं उसकी बहुत भर्त्सना करता हूं। आपका काम है दिखाना ना, अगर आप नहीं करेंगे तो आप दिखाएंगे ना गड़बड़ी को, तो मैं उसकी बहुत भर्त्सना करता हूं। और नीतीश बाबू, आपका सुशासन समाप्त तो हो गया, क्या बिहार को आपने छोड़ दिया है क्या अपराधियों के हवाले? ये बड़े सवाल है। मैं बिहार पुलिस की क्षमता से परिचित हूं, वो चाहें तो चीजों को कंट्रोल कर सकते हैं, क्यों नहीं कर पा रहे हैं? किसका दबाव है? ये कुछ सवाल हैं जो हम जरूर उठाना चाहेंगे।
लेकिन आरजेडी और जेडीयू के नेता ये कह रहे हैं कि ये एक आपसी रंजिश है और बीजेपी जानबूझ के आग लगा रही है।
तो रंजिश में क्या गोली चल जाएगी? क्या दो लोग मर जाएंगे? क्या आग पर आग लगती रहेगी? सुबह फिर वहां दोनों तरफ के लोग भिड़े हुए हैं, पत्थर चल रहे हैं, पुलिस भाग रही है, ये मतलब क्या है और कहां पर? पटना शहर के आसपास। ये है बड़े सवाल। और छोटा मोटा हो रहा है क्या? क्या होता है मुजफ्फरपुर में? क्या होता है पटना में? क्या हुआ बेतिया में? क्या हुआ भागलपुर में? मैं सब नाम गिनाऊं क्या? कैसे लोग अगवा हो रहे हैं, कैसे व्यापारी भाग रहे हैं। हम भी चाहते हैं बिहार आगे बढ़े, लेकिन नीतीश बाबू, आपने जो नो नया अलायंस बनाया है, उस अलायंस की बुनियाद में ही है खौफ, ये समझना चाहिए।
Nitish Kumar तो कह रहे हैं कि बीजेपी को हम सौ सीट पे रोक देंगे अगर सभी विपक्षी दल एकजुट हो जाए।
उनका जवाब तो दिया जयराम रमेश ने कि कांग्रेस के बिना कुछ नहीं हो सकता है, और जो लोग बीजेपी के साथ काम कर चुके हैं वो ऐसा क्यों बोल रहे हैं? तो इशारा तो उन्हीं पर था, या शायद ममता जी पर था। देखो दोस्त, ये देश बहुत आगे निकल गया है। इधर का ताला तोड़ा, उधर का कुनबा जोड़ा, उससे बहुत देश आगे निकल गया है। अब देवेगौड़ा गुजराल से देश आगे निकल गया है। देश नरेंद्र मोदी की अगुवाई में जो बहुमत मिलता है उसका असर क्या होता है देश जनता देख रही है कि भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया की पांचवी अर्थव्यवस्था हो गई है। क्या चीन या क्या पाकिस्तान सरहद पर सड़कें बनती हैं, अस्सी करोड़ लोगों को खाना खिलाया जाता है। भारत दुनिया की एक बड़ी आर्थिक ताकत बन रहा है। आज भारत प्लेन खरीदता है तो अमेरिका, फ्रांस और इंग्लैंड सब कहते हैं हमारे यहां नौकरी लगेगी, बनेगी। यह है भारत। और ये फिर वही कोalition गवर्नमेंट, उठा पटक वाली गवर्नमेंट। तो नीतीश जी, आपको मैं एक सलाह दूंगा, अगर आप देवेगौड़ा गुजराल के रास्ते पर जा रहे हैं तो वो एक तो कभी होने वाला नहीं है। चौबीस में हम लोग और बड़ी जीत जीतेंगे, लेकिन उनकी प्रधानमंत्री छह सात महीने से अधिक की नहीं थी, तो आप तो सत्रह साल से मुख्यमंत्री हैं, तो क्या स्टॉप गैप पीएम बनना चाहते हैं? वो भी जगह आपको नहीं मिलने वाली है। बिहार को ठीक से शासन करिए।
लेकिन नीतीश के साथी जो छोड़े, उपेंद्र कुशवाहा ने पार्टी छोड़ दी है, वो नई पार्टी बनाने जा रहे हैं। कह रहे हैं कि Nitish Kumar अब फैसले नहीं ले रहे हैं जेडीयू में, दो चार लोग जो उनको घेरे हैं वो फैसले ले रहे हैं।
बिल्कुल, मैं उपेंद्र कुशवाहा के उस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। एक ही कहूंगा कि जदयू की जड़ें तो हिल रही हैं, ये जरूर कहूंगा।
सर एक सवाल और है, आपने कानून मंत्री रहते हुए देश को एक तीन तलाक का तोहफा दिया था कि तीन तलाक से जो महिलाएं जो पीड़ित थी उनको राहत दिलाने के लिए कानून आप लाए थे। अब अमित शाह ने कहा है कि अब यूसीसी की भी तैयारी चल रही है देश में।
कुछ चीजों के लिए वेट करिए ना, हर चीज पर टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। नरेंद्र मोदी की सरकार काम करती है और काम करके दिखाती है, ठीक है।
एक आखिरी सवाल सर, राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा की, अब कांग्रेस जो है उनके विदेशी दौरे कराने जा रही है, यूरोपीय देशों में जाएंगे, वहां पे रैलीज करेंगे, रोड शो करेंगे, वहां के लोगों से इंटरेक्ट करेंगे। बेसिकली राहुल गांधी का इमेज मेकओवर करने की तैयारी की जा रही है।
अच्छा, आप अच्छा अच्छा भारत जोड़ो में मैं आज उनसे एक सवाल पूछता हूं। सरदार पटेल की प्रतिमा को प्रणाम करने गए क्या, जो देश को जोड़ने वाले थे? सुभाष चंद्र बोस की प्रतिमा लगी है ना, जाके यहां आदर के दो शब्द कहे क्या, फूल चढ़ाए क्या? ये बड़ा वॉर मेमोरियल बना है ना यही इंडिया गेट के पीछे, कितनी बड़ी संख्या में छब्बीस हजार जवान जो मारे गए सबका नाम है, परमवीर चक्र लोगों की बड़ी मूर्ति लगी है, एक बार चले जाते हैं। और छोड़िए, तीन मूर्ति गए हमारे पड़ोस में, जहाँ मोदी जी का बड़ा हृदय देखिए कि सिर्फ नेहरू जी नहीं, इंदिरा जी, राजीव गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी, लाल बहादुर शास्त्री, चरण सिंह, गुलज़ार नंदा और वीपी सिंह, सबकी तस्वीर, देवेगौड़ा साहब, सबकी तस्वीर लगी है, वहीं चले जाते हैं। तो दुनिया क्या देखेंगे जब इस देश के कंट्रीब्यूशन को नहीं देख पाते, क्योंकि मोदी जी ने बनाया है। ये समस्या है। और क्षमा करें, उनकी तो सोच है कि देश को चलाने का तो पट्टा ऊपर से हमारे ही परिवार को आया है, तो जाएँ विदेश में। राहुल गांधी वहाँ और सवाल उठेंगे, सिंगापुर में भी उठे, ऑक्सफोर्ड में भी उठे, आप जहाँ जाएँगे सवाल तो उठेंगे।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। कैमरा चेतन के साथ आनंद प्रकाश पांडे, TV9 Bharatvarsh.